की बार
भाजपा तड़ी पार,
ठकाठक ठकाठक
खटाखट खटाखट,
सफाचट सफाचट।
नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बन रहा है, खत्म कहानी।
शनिवार यानी कि 1 जून को लोकसभा चुनाव में सातवें और अंतिम चरण के लिए मतदान खत्म हो गया, जिसके बाद देश भर में एग्जिट पोल भी जारी कर दिए गए। बता दें कि अब बस सभी को 4 जून का बेसब्री से इंतजार है, जब नई सरकार का एक बार फिर से गठन होगा। एग्जिट पोल की माने तो इस बार भी एनडीए को बढ़त मिलती दिखाई दे रही है, लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लोकसभा चुनाव 2024 के वो सारे बयान जिन पर चुनाव के दौरान काफ़ी चर्चा हुई। कहीं pm modi कांग्रेस पर भैंस चुराने का आरोप लगाते दिखे तो वहीं तेजस्वी भी अपने टकाटक वाले बयान को लेकर काफ़ी चर्चा में बने रहे। केजरीवाल की बात करें तो केजरीवाल जेल से बाहर आए और उन्होंने भी मोदी सरकार को लेकर जमकर निशाने साधे, तो वहीं राहुल लगातार 295 प्लस का दावा करते रहे।
गठबंधन की सरकार आएगी, ये अग्निवीर योजना को उठा के हम बाहर फेंक देंगे, खत्म कर देंगे।
ये आपका मंगलसूत्र भी बचने नहीं देंगे।
देश की मुख्य ऑपोजिशन पार्टी के सारे अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए हैं।
इंडी गठबंधन ने लोकतंत्र के उत्सव में वोट जिहाद की बात करके लोकतंत्र का भी अपमान किया है।
बाबरी मस्जिद जिंदाबाद, बाबरी मस्जिद जिंदाबाद।
डर शुरू हो गया है, जंग तो इसके पहले ही शुरू हो गया है।
ये तानाशाही है और इसी तानाशाही के खिलाफ लड़ना है हम लोग।
इंडिया अलायंस को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें, उनको वहां जाके मुजरा करना है तो भी करें।
तुम तो धोखेबाज हो, वादा करके भूल जाते हो।
अयोध्या में रामलला कोई विराजमान नहीं करते, आतंकवादियों का राम नाम सत्य है भी करते हैं।
दिव्यांग बहनें हमें आशीर्वाद देने आई हैं, उनके लिए जगह खोलिए, उनको परेशानी हो रही है। ये क्या बढ़िया मोदी योगी बना लाए हो भाई, और ये मोदी तो इतना सुंदर लग रहा है। आप इतने प्यार से लाए हैं और वो भी मेरी मां का चित्र बना के लाए हैं। रोना मत बेटा, बस मुझे मिल जाएगा बेटा, मैं ले लूंगा इसे।
कांग्रेसियों से मैं कहता हूं जो पाकिस्तान का राग अलापते हैं, मैं उनसे कहता हूं काहे भारत में बोझ बने हो, पाकिस्तान में जाओ वहां कोई भीख भी नहीं देगा।
इन्होंने मनीष सिसोदिया को जेल में डाल दिया, केजरीवाल को जेल में डाल दिया, सत्येंद्र जैन को जेल में डाल दिया, संजय सिंह को जेल में डाल दिया, परसों मेरे पीए को भी जेल में डाल दिया। अब कह रहे हैं आतिशी को भी जेल में डालेंगे, सौरभ भारद्वाज को भी जेल में डालेंगे। अरे हमने प्रधानमंत्री बनाया था, थानेदार बनाया था।
इंडिया अलायंस को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें, उनको वहां जाके मुजरा करना है तो भी करें। मैं एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण के साथ डट करके खड़ा हूं, खड़ा रहूंगा, जब तक जान है लड़ता रहूंगा।
करोड़ों महिलाओं के बैंक अकाउंट में 8,500 रुपए आपको मिलेगा। 5 जुलाई, 5 अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ठकाठक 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 अंदर।
असर होता है, समझा करो यार, थोड़ा सबका दिमाग पे थोड़ा हिलाओ, थोड़ा भावुक हो जाओ आप भी। ये सब लोग हिल चुका है, इनके खबर अंदर से आ गई कि 4 जून के बोरिया बिस्तर बंद बा, तो आदमी का तार हिलता तो अंड बंड बोलता है।
से भरी हुई भी तस्वीरें हैं।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं।